हेलो वाईर, सलाव अलेकुम, वेलकम बैक टूमाय चनल, मैं हूँ आपको दोसम्टिसाइम, अगर आप सुपर Μार्केट की जॉब सेर्च कर रहा है, यूँ एक तर, तो काफी लेटेस्ट और न्यू अपॉर्चनेटीज एक सुपर Μार्केट आपको प्रॉइड कर रही है, हर आप इस वीडियो को skip करते हैं तो बहुत कुछ आप खोदेंगे इसलिए वीडियो को पुरा चकाउट करिएगा तो चलिए आगाजे वीडियो करते हैं बिना किसी दरीके देखते हैं वेकेंसिस क्या क्या और कैसे अप्लाई करना है चेकाउट करने के लिए सिंपली आपको इस वीडियो को पुरा चकाउट करना है मैं आपको practically one by one step बताने वाला हूँ आगाजे वीडियो शुरू करने से पहले एक बात का दियान ने किया चैनल को सब्सक्राइब पर दीजीगा बैल आगन को प्रेस कर दीजीगा चलिए अब देखते हैं वेकेंसिस के अब आप अंदाजा लगा सकते हैं इतने सारे डिपार्टमेंट में है तो according to this पॉजिशन को फिल करने का भी ऑप्शन दिये जाएगा जो सेल्डे बेनेफिट आपको मिल सकते हैं वह आपकी स्क्रीन पर है जहां पर आपको गूट सैल्री मिलेगी विज़ा अकमडेशन ट्रांस्पोर्डेशन एर ट्रिकेट फूड और मैडिकल जैसे बड़े बेनेफि है दो से आट हजाद रहां सालरी है जो बेनेफिट हैं यहाँ पर वह स्टेंडर आपके साथ डिसकस कर दिये गए हैं अब सीवी जो आपको ड्रॉप करना सिंपल नीचे डिस्क्रिप्शन बाक में जाना है और पहले लिंक पर क्लिक करना है लेकिन अगर आप यूए में सकते हैं बस अब अपने मोबाइल को डेस्टॉप मोड में कर लिजीगा तो चलिए चलते हैं इसक्रीन पर क्लिक करना है तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा है पूरा फॉर्मा को फिल करना है अब आपको किस डिपार्टमेंट में इनके जॉब करनी है हैड ऑफिस में करनी है रिटेल चेंड में करनी है यहां पर आपको में यह सारे कड़ кино करना है, सिल्स में सेल्क करेंग नहरू. नोटे स्पिरेट आपको कितने टाइम बात चाहिए एक मन दो मन मैं आपको रिकमेंट करूँगा अगर आप यूई में अवेलेबल है तो वन और लेस करिएगा और यह अवेलेबल नहीं है तो थिरी और मौन करिएगा ठीक अब यहाँ पर आपको एंप्लाइमेंट टाइट अच्छे से वीडियो को देखेगा आपको फुल्टाइम जॉब करने है पार्ट टाइम जो भी करने है वह आप अनसर करतीजेगा ठीक आपकी लास्त मंत की सेलरी कितनी है और टारगेत सैलरी कितनी यहाँ पर आपको अपको धरभ में के अंदर अपनी सैलरी इरिकनी है तो तो सारे तीन हजार द्रम्द है आपकी लाट टार्गेट और पिछले मन्त की जो जाज से बाद इससे कमी होगी यह करने के बाद आपको अपना experience बताना है apply job के लिए कितना experience आपके पास है एक साल, दो साल, तीन साल ठीक तो मैंहाँ पर लिख देता हूं अब आपको परसनल ड पोइंट है वो compulsory है वो आपको करना ही पड़ेंगे बागी सब आप छोड़ सकते है नाशनल टी में अपनी नाशनल टी लिखेंगे और date of birth यहाँ पर लिख सकते हैं या यह इसे छोड़ सकते हैं बाकी आपको जैंडर सलेक करना है अपना और किस country के आप रहने वाले हैं य मुबाइल नंबर आप यहाँ पर डालेंगे जिस country में आप रह रहे हैं उस country का पहले सपोस करेंगा दुबई में है तो दुबई का अब आप जिस country का रहने वाले हैं उस country का भी आपना contact नंबर यहाँ पर डाल दीजिएगा और अपना email address है वो भी यहाँ पर आपको mention करना आप अपना लिखिएगा एजुकेशन में आपको अपना जहां से कंप्लेट करी उसका नाम और कंप्लेट करी country और degree और certificate यह सब आपको यहाँ पर online डालना पड़ेगा इस section में ठीक अब यहाँ पर आपको अपने employment detail यानिक last company में आपने काम करा उस company का नाम उस company में आपकी position बस दो चीज़े डाल दीजिएगा और तीसरी job responsibility का क्या आपका कामदा ठीक यह आप नहीं डालना चाहें तो इस तरह से बंद भी कर सकते हैं लेगिन मैं आपको recommend करूँँगा आप ज़रूर डाले अब आपके पास reference अगर है तो उस company का नाम और office relation यह डालेगा नहीं है त आपके पास Emirates ID है तो simply यहां से अप्रोड कर देंगे नहीं है तो छोड़ देंगे इसी passport में हैं पर आपको passport का number डालना पड़ेगा जो भी आपका passport का number हो किस country से issue हुआ, date कब issue हो और कब expire होगा और आपकी passport के attachment भी यहां पर copy बना लेनी है अपने passport की उसे यहां पर attach कर दे हो तो बागी apply करेगा कोई doubt हो नीचे comment बस में अपनी क्योरी को अपनी doubt को आप comment जरूर करेगा पहले बार चैनल पर आया हूँ तो अभी subscribe करके bell icon को press कर दीजीगा thanks for watching खुदा अपिस